So hi guys, welcome to our channel Mathematics Zone, solution of higher mathematics. तो इस वीडियो में सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 2.6 के क्वेश्चन नंबर वन और टू को। यहाँ पर आपको क्वेश्चन में दिख ही रहा है कि solve the following by determinant, मतलब इस चैप्टर में जो क्वेश्चंस हैं वन टू फाइव तक हमें सॉल्व करने हैं डिटर्मिनेंट के मेथड से। क्या होता है डिटर्मिनेंट मेथड वो अभी हम लोग समझेंगे। डिटर्मिनेंट मेथड को हम लोग क्या कहते हैं, क्रेमर्स रूल भी कहते हैं। और बाकी सब जो क्वेश्चन बचे हुए हैं इस चैप्टर में वो सब Matrix इन्वर्सन मेथड से हम लोग को सॉल्व करना पड़ेगा। तो एक दो बात मैं पहले बता देता हूँ, अगर आपको Matrix इन्वर्सन मेथड से सॉल्व करना है तो रो एशलोन फॉर्म जरूर आना चाहिए आपको, ठीक है। मतलब किसी भी रो को चेंज करने में कोई दिक्कत ना आए, रो कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन लगाने में कोई दिक्कत ना आए, ये आप इतना ज़रूर होना चाहिए, ठीक। रैंक निकालने में दिक्कत ना आए, इतना आपको ज़रूर होना चाहिए, तभी आप Matrix इन्वर्सन मेथड से आसानी से सॉल्व कर पाओगे कोई भी चीज़, ठीक है। तो उसके लिए आप लोग क्या कर सकते हो, पिछले वीडियो जो है 2.4, 2.3 के वे सब वीडियो जाके देख सकते हो, ताकि वहाँ से अगर आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा तो यहाँ आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो क्लियर है बातें। सबसे पहले शुरू करेंगे थियोरी के साथ, तो थोड़ा ध्यान से थियोरी को समझिएगा, तभी हम क्या कर कर पाएंगे, अप्लाई कर पाएंगे अपने क्वेश्चन। तो शुरू करते हैं विद थियोरी, लेट्स गो। तो क्रेमर रूल्स, ठीक है, बुक से ही मैंने थियोरी उठाया है, तो देखो वही चीज़ मुझे लिखना पड़ता फिर यहाँ पर, तो उसका मुझे फ़ायदा नहीं लगा, इसलिए मैंने बुक से ही डायरेक्ट उठा के यहाँ समझाने की कोशिश की है। तो यहाँ पर दिया method of determinant Cramer's rule, ठीक है, क्रेमर रूल ही इसको बोलते हैं, और क्या बोलते हैं, मेथड ऑफ डिटर्मिनेंट बोलते हैं। क्लियर है। मान लीजिए आपके पास ये तीन इक्वेशन है आपके पास, ठीक, आपके पास ये तीन इक्वेशन है यहाँ पर, और तीनों इक्वेशन को हम लोग क्या करते हैं, ऐसे लिखते हैं, A one X B one Y C one Z equal to D one. Similarly और दो इक्वेशन को उसी तरह से लिख लेते हैं जैसा लिखा हुआ है यहाँ पर। तो सबसे पहले इसका डिटर्मिनेंट कोएफिशिएंट फाइंड करेंगे, ठीक है। मेनली जो इक्वेशन होता है, इस इक्वेशन में हमको निकालना क्या है वैल्यू, एक्स वाई और जेड की वैल्यू, ठीक है। एक्स वाई और जेड की वैल्यू ही निकालनी है हमें यहाँ पर, और कुछ नहीं करना है यहाँ पर। तो सिम-, सिंपल काम यहाँ पर क्या होगा हमारे पास कि एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालना है। तो इसमें डिटर्मिनेंट हमारा कैसे हेल्प करेगा वो हम यहाँ पर समझने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या करना है आप लोग, ये जो पार्ट दिया हुआ है इक्वल टू के लेफ्ट हैंड साइड में, इक्वल टू के लेफ्ट हैंड साइड में, ठीक है, ए बी सी में जो एक्स वाई जेड के कोएफिशिएंट्स हैं उसको आप क्या कीजिए, एक जगह लिख लीजिए, थ्री क्रॉस थ्री के Matrix बना लीजिए आप। पहला स्टेप ये है, थ्री क्रॉस थ्री का Matrix बनाइए और उसको क्या कीजिए, डिटर्मिनेंट निकाल लीजिए, जैसा कि यहाँ पर आपको दिख रहा है, ठीक है। आप लोग को सबसे पहले क्या करना है, उसका डिटर्मिनेंट निकाल लेना है, फर्स्ट स्टेप हुआ। फिर सेकेंड स्टेप क्या होगा, सेकेंड स्टेप करने के लिए हम लोग को एक चीज़ और करना पड़ेगा, वो क्या है। अब सेकेंड स्टेप क्या है, मैंने पहले डिटर्मिनेंट निकाला, सेकेंड स्टेप निकालने के लिए क्या है, हमको एक्स निकालना है। वो कैसे निकालेंगे सर, एक्स निकालने के लिए सबसे पहले कुछ रूल्स हैं, कुछ फार्मूला है जो दिया हुआ है, वो पहले हम लोग देख लेते हैं, बाकी कैसे आया वो थोड़ी देर बाद देखेंगे। तो आपको यहाँ जो ये फार्मूला दिख रहा है ये नीचे में, ठीक है, यही फार्मूला है ये एक्स निकालने का, ठीक है।
आपके पास एक्स की जो वैल्यू है उसको निकालने के लिए जो फार्मूला है वो ये दिया हुआ है। समझ में आ रहा होगा, हो सकता है थोड़ा सा दिक्कत आए तो मैं समझा देता हूँ कि आपके पास जो भी Matrix बना था three cross three A B C लिखने के बाद, ठीक है, तीनों का, तो उसमें आपको क्या करना है, एक्स निकालने के लिए कॉलम वन में ये D one D two D three को क्या करना है, प्लेस कर देना है और जो भी डिटर्मिनेंट आपने निकाला था उसे डिवाइड कर देना है। तो सिंपलेस्ट टर्म में समझाया जाए तो आपको क्या करना है, Matrix एक बना लेना है नया ठो D one D two D three करके, और यहाँ B one B two B three रहेगा, C one C two C three रहना है। ये क्या बन गया आपका, एक डिटर्मिनेंट बन गया यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर डिटर्मिनेंट बन गया। और इसको आप डिवाइड कर दीजिए किसके साथ, जो A B A one B one C one का जो डिटर्मिनेंट था शुरू में लेफ्ट हैंड साइड वाले जो कोएफिशिएंट के डिटर्मिनेंट थे उससे आप क्या कर दीजिएगा, डिवाइड कर दीजिएगा। तो यहाँ पर डिवाइड करने के बाद क्या हो जाएगा, one by determinant of this matrix, ठीक, डिटर्मिनेंट निकल जाएगा और इसका जो डिटर्मिनेंट निकलेगा उसे डिवाइड कर दीजिएगा तो आपको एक्स का वैल्यू निकल जाएगा। सिमिलरली वाई निकालना है तो क्या करना पड़ेगा हमें, वाई निकालने के लिए हमें वही काम करना पड़ेगा, सिंपली खाली एक चीज़ चेंज करना है, वो क्या कि B one B two B three में क्या चेंज कर देना है, D one D two D three कर देना है बस, और बाकी डिवाइड कर देना आपका डिटर्मिनेंट से जो आपने पहले स्टेप में निकाला था। फिर जेड की वैल्यू निकालनी है तो आप कॉलम थ्री में चेंज कर दिए D one D two D three और क्या करिए डिवाइड कर दीजिए डिटर्मिनेंट से, आंसर आपका निकल जाएगा। क्लियर है, ये था फॉर्मूला का बात। अब समझते हैं कि ये आया कहाँ से, ठीक है, ये वाला पार्ट जो आया कहाँ से अब हम समझते हैं। तो देखो यहाँ पर हमारे पास गिवन है कि ये वाला पार्ट, ठीक, इससे हमको लाना है ये वाला part D one D two D three, मतलब एक्स का हमको वैल्यू निकालना है। अब हम क्या किए, एक्स को डिटर्मिनेंट से क्या किए, मल्टीप्लाई कर दीजिए। ये डिटर्मिनेंट था, इसको हमने एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया। तो हम डिटर्मिनेंट में एक क्या जानते हैं, रूल जानते हैं कि जो एक्स होगा, कोई भी चीज़ मल्टीप्लाई करेंगे तो या तो वो वन रो में होगा या वन कॉलम में होगा। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर हम लोग कॉलम वन में एक्स को मल्टीप्लाई कर देंगे। दिख ही रहा होगा, क्लियर है बात। कॉलम वन में हम लोगों ने क्या किया, एक्स को मल्टीप्लाई कर दिया। अब हम क्या करते हैं, कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन नहीं, रो ट्रांसफॉर्मेशन, कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन लगाते हैं, ठीक है, रो कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पर लगाते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, कॉलम वन को जो है हम लोग चेंज करेंगे इसमें, column one changes to column one plus Y column two plus Z column three. तो इससे क्या होगा सर, मेरा कोई फ़ायदा है? हाँ, फ़ायदा क्या है, तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं A one X, A one X यहाँ पहले से प्रेजेंट है, ए टू एक्स पहले से प्रेजेंट है, ए थ्री एक्स पहले से प्रेजेंट है। तो इसमें क्या करना है हमें, ये दोनों पार्ट अगर हम जोड़ देंगे ये वाला पार्ट, तो हमें D one D two D three respectively मिल जाएगा। तो उससे क्या फ़ायदा होगा, उससे ये फ़ायदा होगा कि हमें एक्स की वैल्यू आसानी से फाइंड हो जाएगी। वो कैसे, वो यहाँ हम लोग देखते हैं, ठीक।
तो यहाँ पर क्या करेंगे, रो और कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन आएंगे। कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन में क्या करेंगे, कॉलम वन में जोड़ देंगे कॉलम टू को, कॉलम थ्री को, कॉलम टू को वाई से मल्टीप्लाई किए हैं, कॉलम थ्री को जेड से मल्टीप्लाई किए हैं। तो हमारे पास हो जाएगा A one X plus B one X plus C one Z, ठीक है, A one X plus B one Y plus C one Z, जो कि हमारे इक्वेशन वन की तरह है, और वहाँ हम क्या कर सकते हैं, डी वन पुट कर सकते हैं। सिमिलरली कॉलम टू और कॉलम थ्री का जो फर्स्ट एलिमेंट है वो इक्वेशन टू और इक्वेशन थ्री की तरह है, तो हम लोग वहाँ क्या कर सकते हैं, डी टू और डी थ्री पुट कर सकते हैं। अब ये बता आप लोग, इसका डिटर्मिनेंट निकालना आसान है या इसका डिटर्मिनेंट निकालना, ठीक है, इसका डिटर्मिनेंट निकालना आसान है कि इसका डिटर्मिनेंट? तो ऑब्वियस सी बात है कि ये वाला जो डिटर्मिनेंट ये छोटा है और सिंपल एक ही नंबर पर है, तो इसका डिटर्मिनेंट निकालना क्या है, बहुत ही आसान है। अब हम इस इक्वेशन में क्या लिखते हैं, एक्स इंटू डिटर्मिनेंट, क्लियर है। तो एक्स की वैल्यू निकालनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, x equal to one determinant, जो भी हमने ये डिटर्मिनेंट निकाला था, बाई जो D one D two D three है और B one B two B three C one C two C three यहाँ प्लेस कर देना। ये हो गई आपकी एक्स की वैल्यू। सिमिलरली वाई में निकालना है तो वाई में भी यही काम कीजिएगा। तो अगर प्रूफ पूछे तो आसानी से आप सिंपली ये प्रूफ करके दे दीजिए क्रेमर रूल का प्रूफ क्या होता है। कभी कभी सात नंबर में पूछ लिया जाता है आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम में, तो आपको समझ में आ गया होगा कैसे इसको प्रूफ करना होता है। क्लियर है बातें? कोई भी डाउट हो, किसी भी तरह का डाउट, अगर हम बातें समझ में ना आ रही हो, आवाज़ ठीक से ना आ रही हो, तो आप प्लीज़ क्या कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। समझ में आई बात? तो हो गया हमारा क्रेमर रूल ख़त्म और समझ में आया हमें तीन फार्मूले। तीन फार्मूले क्या आए समझ में? थोड़ा सा वाइट स्क्रीन बोर्ड पर चलते हैं हम लोग और समझते हैं क्या तीन फार्मूले। जैसे आपका equation A one X plus B one Y plus C one Z है, ठीक है, equal to D one. Similarly उसी तरह से तीन इक्वेशन है ए वन ए टू करके। तो एक्स निकालना तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक्स इक्वल टू क्या हो जाता है, D one D two D three B one B two B three C one C two C three divided by determinant of A one B one, ठीक है, जो भी हम लोग डिटर्मिनेंट निकालेंगे क्या, लेफ्ट हैंड साइड वाला Matrix का। क्लियर है? तो इसी तरह से वाई के लिए हम लोग क्या करेंगे, कॉलम टू में चेंजेस कर देंगे, D one D two D three खाली कर देंगे। जेड के लिए कॉलम थ्री में चेंज कर देंगे ये वाला पार्ट। बस यही सब बातें हमें क्या ध्यान में रखनी है और आंसर हमारा निकल जाएगा। जैसे देखो यहाँ पर हमारा आंसर निकला हुआ है दो पार्ट में या तीन पार्ट में, ये रहा हमारा आंसर। ये तो बहुत लेंदी दिया हुआ है, मैं यहाँ पर एक शॉर्ट तरीका वो क्या कर सकते हैं हम लोग यहाँ शॉर्ट तरीका के लिए, यहाँ सिंपली डिटर्मिनेंट नहीं करके वन बाय डिटर्मिनेंट ऐसे लिख सकते हैं और जो यहाँ पर Matrix है इसको यहाँ एज it लिख देंगे, ठीक है, डिटर्मिनेंट निकालने के लिए। तो वही वाला फंक्शन है। चलो Question 1 सॉल्व करते हैं और समझते हैं कि कैसे ये चीज़ अप्लाई होंगी क्वेश्चन में। तो पहला स्टेप हमेशा आपको याद रखना चाहिए, वो क्या है कि आपको पहले Matrix बनाना है, ठीक, थ्री क्रॉस थ्री का उसका डिटर्मिनेंट निकालना है। तो जैसा कि यहाँ आप लोग को दिख रहा है, यहाँ पर सबसे पहले मैंने तीन इक्वेशन लिख लिया है, नंबरिंग वाले ही नहीं किया है, लेकिन क्या है कि तीन इक्वेशन लिखा है, वन टू और थ्री, ठीक है। उसके कोएफिशिएंट्स को मैंने क्या किया, Matrix में लिख लिया है, फिर उसका क्या किया है, डिटर्मिनेंट निकाल लिया।
तो डिटर्मिनेंट निकालना आपको आता ही होगा मुझे लगता है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी। मैं डिटर्मिनेंट नहीं समझा रहा हूँ, ज़्यादा समझने की ज़रूरत है। टू पॉइंट वन के क्वेश्चन नंबर वन से लेके टेन तक देखिए, वहाँ पर आपको ये सभी चीज़ें क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ डिटर्मिनेंट निकालने के लिए हम लोग करना क्या पड़ता है, सिंपली अगर वन को माने हैं तो वन का रो कॉलम छोड़िए, बाकी जो उसको क्रिस क्रॉस मल्टीप्लाई करके माइनस कीजिए। ज़्यादा जानकारी के लिए पिछली वीडियोज़ में आप लोग जाइए, बढ़िया से समझ में आ जाएगा। क्लियर है? डिटर्मिनेंट मुझे लगता है आपको निकालने आता ही हो, क्लास ट्वेल्थ में आप लोग बहुत अच्छे से पढ़े होंगे। तो इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स हो जाएगा। तो आप लोग भी ट्राई कीजिएगा, ठीक है, कि सही है कि गलत है, सर ने सही बताया गलत बताया। आगे देखते हैं हम लोग यहाँ पर कि x की वैल्यू कैसे निकलेगी। हमारे पास डेल्टा की वैल्यू निकल चुकी है, डेल्टा की वैल्यू निकल चुकी है। अब x की वैल्यू निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस वाले कॉलम को हमें रिप्लेस करना पड़ेगा वन फाइव जीरो से। बस उसका डिटर्मिनेंट निकालिए और उसको डिवाइड कीजिए डेल्टा से, आंसर आपका निकल जाएगा। तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई आपको दिक्कत आएगी, ठीक है, लेकिन मैं फिर भी बता देता हूँ आपको। देखो यहाँ पर तो ये रहा आपकी एक्स की वैल्यू, ठीक है। डिटर्मिनेंट निकालना आपका काम है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, ठीक है। डिटर्मिनेंट आप खुद निकालोगे तभी आपको अच्छे से प्रैक्टिस होगी। तो ये रहा आपका एक्स का वैल्यू। हमने क्या किया, D one D two D three को क्या किया था, रिप्लेस कर दिया था किससे, C one C two C three से। कॉलम वन में क्या कर रिप्लेस कर दिया था, D one D two D three simply, और उसका डिटर्मिनेंट निकाल दीजिए, आंसर आपको मिल जाएगा। क्लियर है? माइनस टू बाई थ्री आपका आंसर हुआ एक्स का। सिमिलरली वाई के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, वाई के लिए हम लोग Matrix निकालेंगे और आंसर हमारा ऐसे निकलेगा। मैं बार बार बोल रहा हूँ डिटर्मिनेंट आप लोग खुद निकाल लीजिएगा, आप लोग बहुत ही तेज़ है मुझे लगता है, ठीक है, आप लोग आसानी से निकाल लीजिएगा। क्लियर है? तो वाई का वैल्यू ये निकला और जेड का वैल्यू जो है यहाँ पर माइनस फोर बाई थ्री है। बुक में जो आंसर है वो कुछ और दिया हुआ है, तो प्लीज़ क्या कीजिएगा एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा ये सही है या नहीं है, मैंने सही किया है कि नहीं किया, ठीक है। आप लोग भी चेक कर सकते हैं कि सर ने सही बताया नहीं बताया। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर वन तो बहुत ही आसानी से सॉल्व हो गया होगा। टू पर बढ़ते हैं हम लोग। टू नंबर क्वेश्चन नहीं, टू नंबर है, इसका आंसर क्या हो जाएगा सिंपली, आंसर तो हम लोग लिखना भी भूल गए थे, minus two by three three और Z minus four by three. Clear है? और यहाँ एक कंडीशन क्या है कि आपका डिटर्मिनेंट कभी जीरो नहीं होना चाहिए। अगर डिटर्मिनेंट आपका जीरो हो गया तो इस कंडीशन से आप क्या कर सकते हैं, आंसर नहीं निकाल सकते हैं। ये सबसे बड़ा सा क्या है, एक लिमिटेशन बोल सकते हैं, सबसे बड़ा लिमिटेशन है। क्लियर है बात? अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। उसमें हम लोग क्या करना पड़ा, फिर से वही काम करना है। सिंपल है, सबसे पहले आप इक्वेशन लिखिए, फिर उसके क्या कीजिए डिटर्मिनेंट बनाइए लेफ्ट हैंड साइड वाला का, फिर आप क्या कीजिए उसका डिटर्मिनेंट निकाल लीजिए। तो आंसर क्या निकलता है, माइनस फिफ्टी एट। ये फिर खुद से आप चेक कर लीजिएगा एक बार कि सही है या गलत है, सर ने सही बताया गलत बताया। अब क्या करना है, एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो एक्स की वैल्यू निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर डिटर्मिनेंट निकालेंगे और डिटर्मिनेंट निकालने के बाद हमारे पास क्या होगा वैल्यू, बताइए आप लोग। एक्स की वैल्यू निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये इस कॉलम वन जो है इसमें हमें चेंजेस करने पड़ेंगे। वो क्या, यहाँ पर पहले कॉलम वन क्या था, वन थ्री वन था, अभी हमने चेंज करके क्या कर दिया, टू नाइन और सेवन कर दिया। अब हम इसके जो भी वैल्यू निकालेंगे उसमें एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। तो अगर आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो आपका आंसर निकलेगा minus one hundred sixteen.
तो minus fifty eight by one hundred sixteen क्या हो जाता है, टू के बराबर हो जाता है। क्लियर है, समझ में आ गया होगा, मुझे नहीं लगता कोई डाउट होगा। आप लोग डिटर्मिनेंट थोड़ा सा खुद से निकाल लीजिएगा। सिमिलरली वाई के टर्म में भी वही करना है। वाई के टर्म में क्या करना है, कॉलम टू में चेंजेस करना है। कॉलम टू मतलब थ्री माइनस वन माइनस फोर को क्या करना है, चेंज करके करना है, टू नाइन सेवन कर देना है। तो इसमें आपका आंसर निकलता है फिफ्टी एट, ठीक है, और fifty eight divided by minus fifty eight तो क्या हो जाएगा, माइनस वन के बराबर। तो आंसर क्या हो जाएगा, माइनस वन। तो जैसा कि जेड की वैल्यू हम लोग क्या करते हैं, कॉलम थ्री को रिप्लेस करके निकालते हैं, ठीक है। रिप्लेस किससे करते हैं, D one D two D three से। तो कॉलम थ्री को हमने रिप्लेस कर दिया है D one D two D three से। डिटर्मिनेंट निकालना आपका काम है, डिटर्मिनेंट मैंने निकाला हुआ तो क्या निकला था, माइनस ट्वेंटी नाइन निकला है। तो आंसर क्या हो जाएगा, वन बाई टू के बराबर। क्लियर है बात। बढ़ते हैं आगे और लिखते हैं एक्स वाई जेड की वैल्यू जो हमने अभी फाइंड की है। तो एक्स वाई जेड की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी, वन हो जाएगी, माइनस वन और वन बाई टू जेड की वैल्यू। क्लियर है, समझ में आया होगा। बहुत ही आसान टॉपिक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए इसमें। अगर इसमें कोई डाउट है तो प्लीज़ क्या कीजिएगा, आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि मेरा हम लोग का भी हेल्प हो, आपका भी बहुत ज़्यादा क्या हो, हेल्प हो, ठीक, आपके दोस्तों का भी हेल्प हो। वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर कीजिएगा, नए चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।